Hello students, I am Alka Verma, Assistant Professor, Bharati College of Pharmacy, Durg. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं B pharmacy 3rd semester का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो चल रहा था। दो वैल्यूज़ मैंने बताई थी Analytical Constant में, acid value and saponification value. Next हमारी वैल्यू है एस्टर वैल्यू, ठीक है। तो एस्टर वैल्यू क्या होता है, हमको सुन के ही लग रहा है कि, अ, क्योंकि FATS AND OIL जो होते हैं हमको फैटी एसिड और किससे मिलकर बने हैं, फैटी एसिड और अल्कोहल का मिक्सचर है एस्टर, ठीक है। उसी एस्टर को हम बोल रहे हैं फैट्स या ऑयल। तो हमको क्या करना है, अब एस्टर वैल्यू निकालना है। नॉर्मल टर्म्स में अगर हम समझें तो क्या होता है कि जब हम किसी, जब हम किसी फैट या ऑयल को लेकर एस्टर बनाते हैं, जब हम, हम लोग क्या करते हैं, किसी भी फैट या फिर ऑयल, ठीक है, फैट या ऑयल से हमको क्या बन रहा है, कोई भी फैट या ऑयल हमको किससे मिलकर बना हुआ है, किसी भी, अम, अ, फैटी एसिड, फैटी एसिड और अल्कोहल, ठीक है। तो फैटी एसिड और अल्कोहल का मिक्सचर क्या है, फैट एंड ऑयल, मतलब हमको ये दोनों चीज़ों से मिलकर ये बना हुआ है और हमको अब इसका इवेल्युएशन करना है। लेकिन इसको हम कहीं कहीं पे क्या बोल रहे हैं, they are esters of fatty acid and alcohol, मतलब ये एस्टर भी हैं, सी डबल ओ, है ना। इनके स्ट्रक्चर में अगर हम देखेंगे तो इस एस्टर का डिटर्मिनेशन करना कि किसी भी फैटी एसिड और अल्कोहल के मिक्स होने से जो एस्टर बना है तो कितना एस्टर बना है, ये अगर हमको डिटरमाइन करना हो तो हम वहाँ पे निकालते हैं उसकी एस्टर वैल्यू, ठीक है। किसी भी फैटी एसिड और अल्कोहल के मिक्स होने से जो एस्टर या फिर फैट एंड ऑयल बने हैं, कितना अमाउंट ऑफ एस्टर बना है ये पता करने के लिए हम उसकी निकालते हैं एस्टर वैल्यू। इसी को हम कहते हैं एस्टर वैल्यू, ठीक है। क्या बोल रहा है definition, in 1 gram of fat and oil the amount of milligram of potassium hydroxide is required to neutralize the ester reaction to convert into the potassium acetate, ठीक है। अब अगर मुझे जानना है कि कितना एस्टर बना है तो उसके लिए मैं क्या ऐड करूंगी इसमें, कोई भी base, base that is NaOH and KOH, ठीक है। अब इस NaOH KOH को मैं क्यों ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे ये पता करना है कि कितना सी डबल ओ इसमें है। तो अगर NaOH और KOH को ऐड करने से ये जो एस्टर है ये क्या किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एसीटेट में, सोडियम एसीटेट। अगर मैं सोडियम हाइड्रोक्साइड लूंगी और KOH अगर लेती हूँ तो पोटेशियम एसीटेट। तो इस एस्टर को एसीटेट में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है, इस एस्टर को एसीटेट में कन्वर्ट करने के लिए जितने अमाउंट ऑफ NaOH या KOH की रिक्वायरमेंट होती है हम लोग उसको बोलते हैं उसकी एस्टर वैल्यू। और इस एस्टर वैल्यू की हेल्प से हम ये पता लगाना चाहते हैं कि किसी भी फैटी एसिड और अल्कोहल से कितने एस्टर बने हैं, ठीक है।
तो वही चीज़ कि हमको, हमको इसमें क्या करना है, सिंपली हमारे एस्टर को एसीटेट में कन्वर्ट करना है, और हमारे एस्टर को एसीटेट में कन्वर्ट करने के लिए हमारे को, हमको बेस चाहिए, और बेस चाहिए तो बेस हमको कौन सा चाहिए, सोडियम एसीटेट बनाने के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड, और अगर पोटेशियम एसीटेट बनाना है तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, देख सकते हैं आप लोग ये एसीटेट सी डबल ओ के, ये क्या है, पोटेशियम एसीटेट। तो किसी भी एस्टर को एसीटेट में बनाने के लिए हमको बेस की जरूरत होगी, और वो जो बेस, जो अमाउंट ऑफ बेस हमको चाहिए, लिखा है ना, the amount of milligram of potassium hydroxide is neutralise is, is required to neutralize the ester reaction, that is called the ester value of fats and oil. तो ये हमारा है एस्टर वैल्यू। ठीक है, एस्टर वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है, ester value is equal to saponification value minus acid value. इस वैल्यू में अगर हम पुट करें, इस सपोनिफिकेशन वैल्यू और एसिड में से एसिड वैल्यू को अगर मैं माइनस कर देती हूँ तो किसी भी, आ, मतलब किसी भी फैट्स या ऑयल का हमको एस्टर वैल्यू पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्या आ जाता है हमारा आयोडीन वैल्यू। आयोडीन वैल्यू क्या होती है, अ, जैसे मान लो कि कोई भी कंपाउंड में अगर डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड हो तो हम इसको क्या बोलते हैं, अनसैचुरेटेड, और अगर सिंगल बॉन्ड हो तो हम इसको क्या बोलते हैं, सैचुरेटेड। तो किसी भी अनसैचुरेटेड कंपाउंड को सैचुरेटेड में चेंज करना आयोडीन की हेल्प से हम उसको बोलते हैं आयोडीन वैल्यू। क्या बोल रहा है देखो, ये एग्जाम्पल में हमने ले लिया है अनसैचुरेटेड कोई फैट या ऑयल का स्ट्रक्चर। ठीक है, अब एक चीज़ और, किसी भी स्ट्रक्चर में हम जानते हैं कि अगर मान लो डबल बॉन्ड वाले कंपाउंड है तो उसमें एक सिग्मा बॉन्ड होते हैं और दो pi bond, sorry double bond वाले अगर कंपाउंड है तो एक सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड होते हैं। और वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर मान लो ट्रिपल बॉन्ड है तो ट्रिपल बॉन्ड में क्या होते हैं, एक सिग्मा और दो पाई। ठीक है, नीचे वाले सिग्मा और ऊपर वाले जितने होते हैं वो पाई होते हैं। तो मान इसमें कितना दिख रहा है हमको, एक सिग्मा बॉन्ड और इसमें दो सिग्मा बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड, एक पाई बॉन्ड और ये दो पाई बॉन्ड। तो इसी के बेसिस पे हमको क्या करना है, पाई बॉन्ड को सिग्मा बॉन्ड में चेंज करना है। सिंपली किसी भी अनसैचुरेटेड कंपाउंड को क्या बनाना है, सैचुरेटेड। तो क्या बोल रहा है, pi bond shows the structure of compound. इसके लिए हमारे पास देखिए आप लोग क्या बोल रहा है, जैसे ये अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स हैं। अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स क्यों हैं ये, क्योंकि इसमें कहीं कहीं पर डबल बॉन्ड है और कहीं पर ट्रिपल बॉन्ड है। इस डबल बॉन्ड की हम लोग बात नहीं करेंगे क्योंकि ये डबल बॉन्ड कीटोन का है। कभी भी डिग्री ऑफ सैचुरेशन किसके बेसिस पे डिसाइड होता है, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच बनने वाले बॉन्ड से, कार्बन कार्बन या फिर कार्बन और हाइड्रोजन के बीच बनने वाले बॉन्ड्स थे, उससे हम डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन डिसाइड करते हैं। तो किसी भी अनसैचुरेटेड कंपाउंड को सैचुरेटेड में चेंज करने के लिए the amount of iodine is required is called their iodine value. तो हम क्या करेंगे, अगर हम इस डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड बनाना चाहते हैं तो हमें रिएक्शंस बैलेंस करने के लिए, कार्बन की वैलेंसी दिखाने के लिए दोनों तरफ एक एक बॉन्ड लगाना पड़ेगा। तो वो एक एक बॉन्ड कौन देता है, आयोडीन। ठीक है, तो जैसे ये डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड वाले compound, double bond triple bond, इसको क्या किए, सैचुरेटेड बनाए, तो हमारे पास आयोडीन के मॉलिक्यूल्स रखे। आयोडीन कितने होते हैं, आई टू, ठीक है, आई टू मतलब दो, आई प्लस आई, तो इसने हमने क्या किया, दोनों तरफ आयोडीन आयोडीन जोड़ दिया, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे एक पाई, दो पाई, तीन पाई बॉन्ड थे। तीन पाई बॉन्ड अगर हैं तो उस समय हम इसका इंटू आयोडीन से कर दें तो आई टू इंटू थ्री, तो क्या हो जाएगा थ्री इंटू सिक्स, तो यहाँ पे one two three four five six, six iodine दिख रहे हैं। इसी के बेसिस पे हम लोग निकालते हैं किसी भी कंपाउंड की आयोडीन वैल्यू। आयोडीन वैल्यू मतलब कि किसी भी अनसैचुरेटेड कंपाउंड को, किसी भी double bonded triple bonded compound को saturated compound that is single bond compound में चेंज करना आयोडीन की हेल्प से, उसको हम बोलते हैं आयोडीन वैल्यू। ये और एग्जाम्पल्स हैं। डेफिनेशन हम लोग देख लेते हैं। The amount of the milligram of iodine is required to convert unsaturated fats and oil into the saturated fats and oil, that is called their iodine value. ठीक है, मतलब हम क्या किए, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वाले कंपाउंड को सिंगल बॉन्ड में चेंज कर दिए। For the conversion of one gram of unsaturated fats and oil the amount of iodine is required is called their iodine value. ठीक है, एक चीज और, किसी भी कंपाउंड का, किसी भी फैट या ऑयल का डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन अगर हमको पता करना हो कि कितना अनसैचुरेटेड है वो, डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन पता करने के लिए हमको आयोडीन वैल्यू की हेल्प लेनी चाहिए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए है ये कि डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन करने के लिए हम कौन से Analytical Constant वैल्यू की पता लगाते हैं FATS AND OIL में, तो उसमें आएगा आयोडीन वैल्यू। नेक्स्ट आ जाता है आप लोगों का एसिटाइल वैल्यू। ठीक है, एसिटाइल वैल्यू क्या होता है, ये भी अगर हम देखें तो सब कुछ एक जैसा है, मिलता जुलता, सिर्फ थोड़ा थोड़ा ही डिफरेंस है। एसिटाइल वैल्यू क्या होता है, किसी भी फैट या ऑयल, ठीक है, पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। When any fats and oil is goes to the saponification reaction, after the reaction with sodium hydroxide, they break into alcohol and acetate. And to neutralize the acetate, the amount of milligram of potassium hydroxide that is base is required is called their acetyl value. क्या बोल रहा है कि जब हम बात करते हैं किसी फैट या ऑयल की, ठीक है, फैट या ऑयल को जब हम सपोनिफिकेशन रिएक्शन करते हैं तो हम उसका रिएक्शन किससे कराते हैं, NaOH से, सोप बनाने के लिए। तो हम क्या करते हैं, जब हम उसका रिएक्शन, ये रिएक्शन आपको दिख रहा है, जब हम NaOH से रिएक्शन कराते हैं तो हमको क्या मिलता है, अल्कोहल और एसीटेट। पहले भी बताया था मैंने, अल्कोहल और एसीटेट। इसी वैल्यू को अगर हम निकाल ले रहे थे तो हम उसको बोल रहे थे S, ester value, acetate value, और अब हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, एसिटाइल वैल्यू। तो हम क्या किए, फैट या ऑयल का जब रिएक्शन NaOH से कराए तो हमको जो एसीटेट मिलता है वो एसीटेट का नेचर एसिडिक होता है, ठीक है, क्योंकि वो एसीटेट है इसलिए उसका नेचर क्या होता है, एसिडिक। इसी एसिडिक नेचर को न्यूट्रलाइज करने के लिए जितने अमाउंट ऑफ बेस की हमको रिक्वायरमेंट होगी हम उसको बोलते हैं उसकी एसिटाइल वैल्यू, ठीक है। यहाँ लिखा है they break into acetate and to neutralize the acetate the amount of the milligram of KOH is required is called their acetyl value, ठीक है। इस एसीटेट को जिसका नेचर एसिडिक है न्यूट्रलाइज करने के लिए जितना बेस लगेगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसकी एसिटाइल वैल्यू। लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट वैल्यू हमारी आ जाती है रिचर्ड मिसिल वैल्यू, जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट में आर एम वैल्यू, ठीक है। क्या होता है Richard Michel's value? R M value का मतलब क्या होता है कि डेफिनेशन देखें, in 5 gram of sample of fat and oil water is added and heat the solution. After heating the vapour of fatty acid is form. To neutralize the vapour of fatty acid the amount of KOH solution is required is called their Richard Michel's value. क्या बोल रहा है कि अगर हम किसी फैट या ऑयल को किसी बीकर में या तो फिर किसी आप किसी भी कंटेनर में लेते हैं, ठीक है, जिसमें हम हीट कर सकते हो, उसमें अगर हम किसी फैट या ऑयल का सैंपल लेते हैं, उसमें कुछ small amount of water add कर देते हैं। उस small amount of water add करने के बाद हम क्या करेंगे, उसको मिक्स करेंगे अच्छे से और मिक्स करने के बाद हीट होने के लिए लगा देंगे। हीट होने से क्या होगा, वेपर फॉर्म होगा, ठीक है। तो उस वेपर में कुछ अमाउंट ऑफ एसिड होते हैं, तो उस वेपर में जो अमाउंट ऑफ एसिड होंगे उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हमको क्या डालना पड़ेगा, बेस। क्यों एसिड प्रेजेंट है? क्योंकि ये जो फैट या ऑयल है वो फैटी एसिड से मिलके बना है। तो अगर मैं इस टर्म को यहाँ फैटी एसिड बोलूँ या फिर एसिड बोलूँ, दोनों एक ही चीज़ है। तो इस वेपर में प्रेजेंट एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए जितने बेस की रिक्वायरमेंट हमको होती है हम उसको बोलते हैं उसकी R M value, that is Richard Michel's value, ठीक है। और अगर हम इसमें बात करें कि कौन सा बेस हम इसमें ऐड करते हैं, तो इसमें हम ऐड करते हैं 0.1 नॉर्मेलिटी का KOH, ठीक है। अब देख लीजिए ये टेस्ट हम लोग क्यों करते हैं, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी। तो अगर हमको डिटेक्शन करना हो किसी भी बटर का, बटर क्या है, फैट, ठीक है। अगर आपको पता लगाना है कि वो बटर कितना amount of volatile nature contain करता है, वोलाटाइल का मतलब क्या, वो वेपर के फॉर्म में उड़ जाते हैं। तो अगर मैं हीट करूंगी वो वेपर के फॉर्म में उड़ जा रहे हैं, इसका मतलब उसका वोलाटाइल नेचर है उसमें। तो क्या बोल रहा है, R M value is detect that five in five gram of fat and oil the amount of volatile nature is present. अगर मैं किसी कंपाउंड की आर एम वैल्यू निकाल लूंगी तो मुझे ये पता चल जाएगा कि उसमें कितना वोलाटाइल नेचर था, क्योंकि मैं वेपर में प्रेजेंट एसिड को न्यूट्रलाइज कर रही हूँ। ठीक है, it is useful for the testing of the purity of butter since it contain a good concentration of volatile fatty acid that is butyric acid, caproic acid and caproic acid. ठीक है, तो हमको अगर बटर की प्योरिटी का डिटेक्शन करना हो कि कितना प्योर है, कितने अमाउंट ऑफ वोलाटाइल वो कंटेन करता है नेचर, तो हम उसके लिए आर एम वैल्यू निकालते हैं। It's determine the volatile nature of fats and oil. एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि कोई भी फैट या ऑयल अगर हम लेते हैं सैंपल में, दो नेचर्स हो सकते हैं उसके, या तो वो वोलाटाइल नेचर का होगा या तो फिर नॉन वोलाटाइल नेचर का होगा। ठीक है, वोलाटाइल मतलब उसको अगर मैं वाटर के साथ सॉल्यूबल कर रही हूँ तो वो फिर हीट करने पे वेपर के फॉर्म में ऊपर उड़ेगा, और नॉन वोलाटाइल मतलब जो नहीं वेपर के फॉर्म में उड़ते हैं। तो हम अगर किसी वोलाटाइल फैटी एसिड की बात करते हैं तो वोलाटाइल वाले क्या होते हैं, वाटर सॉल्यूबल फैटी एसिड, और नॉन वोलाटाइल वाले क्या होते हैं, water non solu-, water insoluble fatty acid. तो हमको नॉन वोलाटाइल की इस वैल्यू में बात ही नहीं करनी है, हमको किसकी बात करनी है, हमको बात करनी है वोलाटाइल फैटी एसिड की। तो हम जब वोलाटाइल फैटी एसिड को लेते हैं और हीट करते हैं तो हीट करने पे सम अमाउंट ऑफ, अ, उसके वेपर में हमको एसिड मिलता है, और उस एसिड को हम न्यूट्रलाइज किसकी हेल्प से कर रहे हैं, के ओ एच की। तो जितना अमाउंट ऑफ के ओ एच की रिक्वायरमेंट होगी हम उसको बोलेंगे उसकी R M value, Richard Michel's value, K O H जितना यूज होगा। तो यहाँ पे जितने भी एनालिटिकल कांस्टेंट इवेल्युएशंस हैं FATS AND OIL के, वो मैंने कवर कर लिए हैं। आई होप सो आप लोगों को पसंद आया होगा कि किस तरीके से हम, अ, इवेल्युएशंस कर सकते हैं फैट्स या ऑयल का। Okay, thank you.